Hello students, welcome to IGNOU buddy. तो देखिए, IGNOU में बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये डाउट होता है कि उनके जो असाइनमेंट्स के मार्क्स हैं वो टाइम पर अपडेट नहीं होते हैं और कभी-कभी तो चार से छः महीने भी हो जाते हैं, लेकिन IGNOU में असाइनमेंट्स मार्क्स अपडेट नहीं होते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हो कि IGNOU का जो दिसंबर 2023 का रिजल्ट है उसका लास्ट अपडेट आपका तीन जनवरी को आया था। इसकी बात मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि आपका जो IGNOU में असाइनमेंट्स होते हैं वो आपके टर्म एंड exam के रिजल्ट से कनेक्ट होते हैं। तो जैसे जैसे आपका रिजल्ट आता है टर्म एंड exam का, उसी के साथ साथ या फिर उसके कुछ टाइम बाद आपकी जो असाइनमेंट्स के मार्क्स होते हैं वो अपडेट होना स्टार्ट होते हैं। तो ये एक प्रोसेस है IGNOU में जो फॉलो किया जाता है असाइनमेंट्स के मार्क्स को अपडेट करने का। लेकिन कई बार हम देखते हैं कि जो असाइनमेंट्स के मार्क्स हैं वो आपके रिजल्ट आने से पहले ही अपडेट हो जाते हैं, या तो या फिर कभी-कभी ऐसा होता है कि रिजल्ट आ जाता है लेकिन उसके बाद भी आपके असाइनमेंट मार्क्स अपडेट नहीं होते हैं। तो आखिर क्या प्रॉब्लम है? तो देखिए, IGNOU में नॉर्मली जो आपके असाइनमेंट होते हैं वो आपके सबमिट करने के बाद चार से पाँच महीने में अपडेट कर दिए जाते हैं वैसे तो, लेकिन कई केसेस में ऐसा भी होता है कि आपके असाइनमेंट्स के मार्क्स अपडेट ही नहीं होते। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको केवल आपके रीजनल सेंटर को विजिट करना पड़ेगा और वहाँ जाकर ये चेक करना पड़ेगा कि आपका जो असाइनमेंट है वो सक्सेसफुली रिसीव हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर आपके असाइनमेंट रिसीव हो गए हैं तो आपको ये पूछना है, क्योंकि हर रीजनल सेंटर के पास एक लिस्ट होती है जिसमें जितने भी असाइनमेंट रिसीव हो चुके हैं उनकी एक लिस्ट प्रिपेयर की जाती है। तो उस लिस्ट में आपको अपना नाम चेक करना है और जिस भी आपके सब्जेक्ट का असाइनमेंट अपडेट नहीं हुआ है स्टेटस, उसको देखना है उसमें कि क्या वो सक्सेसफुली रिसीव हो गया है या नहीं हुआ है। और अगर वो सक्सेसफुली रिसीव हो गया है तो आपको अपने रीजनल सेंटर को अपनी जो रिसिप्ट है असाइनमेंट सबमिशन की वो दिखानी है और उसके बाद वो आपको बता देंगे कि आपके जो असाइनमेंट है वो भी चेकिंग प्रोसेस में है या फिर आपके जो स्टडी सेंटर है उनकी तरफ से आपको मार्क्स भेजे गए हैं या नहीं भेजे गए हैं। जो भी कोई प्रोसेस होगा वो आपको बता देंगे और उसके बाद से आप देखोगे कि एक दो हफ्ते में आपके जो असाइनमेंट्स का स्टेटस है वो वो लोग अपडेट कर देंगे। तो उसके लिए लेकिन सबसे पहला क्राइटेरिया ये है कि आपके जो रिजल्ट है वो अपडेट होना चाहिए, यानी कि जिस भी टर्म के आपने असाइनमेंट सबमिट किए हैं उस टर्म का जो रिजल्ट है वो आपका अपडेटेड होना चाहिए, यानी कि आ चुका, आपके जो टर्म एंड exam के मार्क्स हैं वो आ जाने चाहिए। उसके बाद ही जो आपका असाइनमेंट मार्क्स हैं वो आपके ग्रेड कार्ड में अपडेट होते हैं। तो ये एक प्रोसेस होता है IGNOU में असाइनमेंट्स के मार्क्स का।
तो आई होप आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और IGNOU से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए IGNOU buddy चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thank you for watching my video, thank you so much.